संबंधित शब्दावली 605 अस्पष्टता एम्बिग्यूइटी यह एक या एक से अधिक समाधानों की उपलब्धता तथा उनमें से किसी एक का चयन नहीं कर पाने की स्थिति को दर्शाता है। लोकसेवा में अस्पष्टता की स्थिति बचना अच्छा होता है। जब कार्यवाही अस्पष्ट होगी तो दूसरों को उसके लिए सहमत कर पाना संभव नहीं होता है। मार्गदर्शक, एंकर, नीतिशास्त्र में मार्गदर्शक उस व्यक्ति को मानता है जो लोगों को सुरक्षित एवं विश्वास से युक्त महसूस कराता है तथा उस पर लोगों को भरोसा होता है। जीव कल्याण, एनिमल वेलफेयर, जीव कल्याण मानव से इतर जीवों की भलाई के रूप में जाना जाता है। संदर्भों के अनुसार पशु कल्याण के मानक भिन्न भिन्न होते हैं तथा ये मानक निरंतर दुनिया भर में पशु कल्याण समूहों, विधायकों और शिक्षाविदों द्वारा चर्चा और समीक्षा का विषय होते हैं एवं इसके माध्यम से इन्हें निर्मित और संशोधित किए जाते हैं। मानव केंद्रित विचारधारा, मानवशास्त्रीय विचारधारा, एंथ्रोपोसेंट्रिज्म, ये मानव विकास संबंधी मानवीय प्राथमिकता वाले अर्थात मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण को संदर्भित करता है। दर्शन शास्त्र इस दृष्टिकोण में मनुष्य को एकमात्र या प्राथमिक नैतिक स्थिति का धारक माना जाता है। उद्वेग, एंजाइटी, उद्वेग एक भावनात्मक गुण है जो आंतरिक अशांति की अप्रिय स्थिति को दर्शाता है। यह अक्सर उदासी एवं क्रोध के रूप में दिखाता है। इसके अंतर्गत चिंता करना, बेवजह क्रोध आना, झुंझलाहट होना, शरीर में दर्द होना, अस्थिर मानसिक स्थिति आदि के लक्षण दृष्टिगत होते हैं। उदासीनता, एपैथेटिक, उदासीनता भावनात्मक अलगाव या दमन की एक स्थिति है जिसके अंतर्गत स्वयं द्वारा चिंता, उत्तेजना, प्रेरणा या जुनून जैसी भावनाएं दमित कर दी जाती है। एक उदासीन व्यक्ति में भावनात्मक, सामाजिक, आध्यात्मिक, दार्शनिक, भौतिक जीवन या दुनिया के बारे में रुचि या लगाव का अभाव हो सकता है। प्रायोगिक नीतिशास्त्र, एप्लाइड एथिक्स, यह नैतिक विचारों के व्यवहारिक अनुप्रयोग को संदर्भित करता है। यह वास्तविक दुनिया में कृत व्यवहार का सम्मान करता है, साथ ही यह निजी और सार्वजनिक जीवन, पेशे, स्वास्थ्य, प्रौद्योगिकी, कानून और नेतृत्व के क्षेत्रों में नैतिक विचारों एवं नैतिकता के रूप में प्रकट, प्रयुक्त होता है। अभिमूल्यन, एप्रिशिएशन, ये किसी कृत्य या वस्तु के महत्व एवं मूल्य को समझने या मान्यता देने की क्रिया है। नैतिक अभिमूल्यन में नैतिक एवं सांस्कृतिक मानवीय तत्व अंतर्निहित है। अभिवृद्धि, एप्टीट्यूड, योग्यता या अभिवृद्धि समय के साथ कौशल सीखने या विकसित करने की हमारी क्षमता है, जो शारीरिक या मानसिक हो सकती है। अर्थात अभिवृद्धि ज्ञान, समझ, सीखा या अधिग्रहित योग्यता, कौशल या दृष्टिकोण नहीं है वरन सीखने की क्षमता है।